ड्रग्स कनेक्शन में अभी शौविक का नंबर आया है जल्द रिया चक्रवर्ती से भी पूछताच मुम्किन है E.D. आज एक बार फिर सुशांत की दोस्त वरुन माथूर से सवाल जवाब करेगी वरुन एक फर्म में सुशांत के पार्टनर थे साती रिशब ठककर से E.D. पूछताच फिर करेगी रिया की ड्रग्स से जुड़े वाट्साप चैट में रिशब का नाम सामने आया है रिशब बिलियर्ज और स्नूकर जैसे खेलों के नैशनल लेवल प्लेयर रह चुके है विद्या हमारे साथ लगातार मौजून है D.R.D. गेस्ट हाउस से विद्या देखिए अभी तक CBI को हत्या को लेकर कोई सबूत नहीं मिले हैं इन ड्रक्स को लेकर जो एक के बाद एक ये नए किरदार नए चेहरे सामने आ रहे हैं ये मामला इस वक्त ज्यादा गंभीर दिखाई देता है क्योंकि सवाल ये भी है कि अगर सुशान सिंग राजपूत मानसिक तोर पर बिमार थे जिस तरह का दावा किया जा रहा है तो भी अगर उन्हें ड्रक्स दिया जा रहा था उनके इर्दगिर्द जो सर्कल मौझूद था वो ड्रक्स ले रहा था तो यकीनन ये कई लोगों के उपर सवाल खड़े करता है और ये जो चहरे इस वक्त दिखाई दे रहे हैं कैसे नाकोटिक्स का इन्वेस्टिगेशन इनको लेकर आगे बढ़ने वाला है ये भी बताए और देखे इस बीच ये तस्वीर भी आपको में दिखा रहे हैं रिया चक्रवर्ती के पिता इंदरजीत चक्रवर्ती डियाडियो गेस्टाउस पहुंचे है दिद्या वहाँ पर मौजूद है इंदरजीत चक्रवर्ती को CBI ने आज पर बुलाया ये तीसरा दिन है इंदरजीत चक्रवर्ती से पूछता आज का आला कि इससे पहले जो दो दिन पूछता चुई उसमें रिया चक्रवर्ती की मां समया चक्रवर्ती को भी बुलाया गया था लेकिन आज सिर्फ इंदरज लेकिन एक बड़ा सवाल एक बड़ा मामला इस बात को लेकर भी है जो शौविक चक्रवर्ती के चैट से डाड लव्स में जो रेफरेंस आ रहा है वो डाड लव्स या कोई कोड है या फिर उन्होंने अपने पिता के लिए उस चब्द का इस्तमाल किया है ये अभी investigative agencies इस पर विद्या कितना समय और रिया के पिता इंदुजी चक्रवर्ती को वहां पहुचने के लिए बिया के पिता को यहां पहुचने में तकरीबन 20-25 मिनट लगेंगे मिनक्षी यहां पर अभी तकरीबन साड़े दस से ग्यारा के बीच में वो लोग यहां मौजूद होते हैं ताकि ग्यारा बज़े का जो समय दिया गया है उन्हें को पूश्ताच करने का वो एक्दम सही स समय पर शुरू हो जाता है ग्यारा बज़े से पहले वो लोग जरूर यहां पहुच जाते हैं ताकि जो भी पूश्ताच हो उसमें वो पूरी तरीके से कॉपरेट करते हुए नजर आएं और यही वज़ए है कि जो इनके लिए सबसे जादा इंपॉर्टेंट है कि कहीं पर जो एक हसक शेर था परिवार में खास वर से रिया और सुशांत के बीच में उनके फाइनाशिल ट्रांजाक्शन को लेकर वो अखिर कितना था क्या सुर्फ्स वो गाइड कर रहे थे या पिर उन्होंने और भी जादा कुछ ट्रांजाक्शन हुए थे बहुत सारे एहम सवा जो CBI पूछ रही है एक ही सवाल को बार-बार पूछा जाता है ताकि कहीं पर अगर कुछ अटक के कोई इनसान तो उससे कुछ रेफरेंस लिया जा सके इसको समझ में आया सके CBI को कि यहाँ पर यह मामना गर्ड़ा रहा है जैसे की हल चलोगी आपकी पास लोटेंगे मुस्तफा भी हमारे साथ मौजूद है मुंबई से ही ED दफतर के बाहर से मुस्तफा देखिए आज शौविक चक्रवर्ती से पूछताच कर रही है ED ड्रग्स को लेकर शौविक चक्रवर्ती का जिस तरह से नाम सामना आया और जो ड्रग्स पैडलर गिरफतार हुए है उनके साथ डीलिंग में ड्रग्स कंज्यूम करने में शामिल था शौविक चक्रवर्ती लेकिन आज जब ED डफतर पहुँचना है ED किस तरह से शौविक को किस एंगल से इंवेस्टिगेट करेगी और ED डफतर में आज क्या होने वाला है जी पहली बात तो यह है कि Enforcement Directorate ही वो एजेंस्टी है जिन्होंने इस पूरे केस में ड्रग्स का एंगल सामने लाया है रिया चक्रबती का फोन जो उन्होंने क्लोन करकर यह वाटसेप चैट्स निकाला है जिसमें एक ग्रूप सामने आया जिसमें ड्रग्स की बाते हो रही है Enforcement Directorate के पास जब आज शौविक चक्रबती पहुशते हैं तो यह जो एंगल होगा Financial एंगल नहीं होते हुए यह होगा कि गौरवारिया के साथ Enforcement Directorate ने जो भी पूश्ताच की है उनके रिष्टे गौरवारिया के रिया के साथ कैसे थे उसके बाद शौविक चक्रबती का जो नाम दो पैडलर जिनको NCB ने अरेस्ट किया है उन्होंने लिया है कि हमने शौविक चक्रबती को ड्रग्स प्रोवाइड किये हैं सैमियल मिरेंडा के जरिये यह ड्रग्स प्रोवाइड किये गए हैं सैमियल मिरेंडा घर के मैनेजर है सुशान सिंग के तो यह सारी जो गुत्ती है यह Enforcement Directorate सुलजाने में लगी है कि कहीं न कहीं क्या शौविक चक्रबती ने गंजून किया है क्योंकि अगर ऐसी बात है तो एक बात यह भी साफ है कि Enforcement Directorate के बाद 9CB Narcotic Central Bureau शौविक चक्रबत्य को बुलाएगे सैमियल मिरेंडा को बुलाएगे और फिर आगे की पूस्ताच की जाएगी